बेटा, का करत हो तुम बेटा?
चचा, नारी सम्मान सेवा पर काम कर रहा हूँ।
अच्छा बेटा, तो सोशल वर्कर हो तुम।
अरे नाय चाचा, फेसबुक पर लौंडियों की फोटो को लाइक करता हूँ।
गाइस आप लोगों का फिर से एक नई वीडियोस में स्वागत है। जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देखा, उस टाइप के जो वीडियोस हैं काफ़ी ज़्यादा इस समय ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो यार इस टाइप के वीडियोस आप किस तरीके से बना पाओगे आज के video में जानेंगे। तो ये वीडियोस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है और इंटरेस्टिंग भी रहने वाली है। तो यार वीडियोज़ को बिना स्किप के video को लास्ट तक देखना, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट पार्ट मिस ना हो और आप अच्छे से सीख जाओ बनाना, और बनाने के बाद इस तरीके के वीडियोज़ आप बना पाओ और बनाने के बाद यूट्यूब पर डालो ताकि आपके अच्छे से अच्छे व्यूज आएँ और जल्दी से जल्दी आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए और अच्छे से अच्छा आप पैसा अर्न करना स्टार्ट कर दो। तो यार वीडियोस को करता हूँ स्टार्ट, और अगर चैनल पर पहली बार आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियोस को भी लाइक कर लेना। तो वीडियोस को करता हूँ मैं स्टार्ट।
तो गाइज़ इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा और यहाँ पर आप देख सकते हो तीन आइटम्स जो करेक्टर, बैकग्राउंड और साइज़ के दिए गए हैं। तो सबसे पहले आप करेक्टर के ऑप्शन पर मैंने क्लिक किया है, तो आप भी इस तरीके से करेक्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना और यहाँ पर आल लिखा है तो यहाँ पर बहुत सारे जो करेक्टर हैं आपको देखने को मिल जाएंगे। आप सर्च भी कर सकते हो, फूड, एनिमल, स्पोर्ट, क्लासरूम, इस तरीके के कुछ करेक्टर हैं जो कि आपको यहाँ पर सर्च करने हैं। तो बहुत सारे जो करेक्टर हैं वो आ जाएंगे, लेकिन ऑलरेडी यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं बहुत सारे करेक्टर जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरीके के कुछ करेक्टर देखने को आपको मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर इस तरीके के करेक्टर बहुत सारे भर भर के करेक्टर आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके के कुछ करेक्टर हैं भाई। देखिए ये वाला करेक्टर है, ये, ये बहुत सारे करेक्टर हैं, अनलिमिटेड करेक्टर। जितने आप करेक्टर चाहते हो उससे, उनसे भी ज़्यादा करेक्टर यहाँ पर देखने को आपको मिलेंगे। इस तरीके के कुछ करेक्टर रहने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो, तो बहुत सारे करेक्टर हैं, आप जो भी चाहते हो कर सकते हो। और यहाँ पर कैटेगरी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो। जैसे कि फूड के ऑप्शन पर सर्च करते हो तो फूड वाले आपको देखने को मिल जाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पर जैसे कि न्यू करेक्टर के ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो न्यू करेक्टर आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आल पे ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आल जो करेक्टर हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे यहीं पर भैया। Then इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ बैकग्राउंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर भर भर के बैकग्राउंड भी आपको देखने को मिलेंगे। और अगर आप कोई बैकग्राउंड अपने आप से अपलोड करना चाहते हो, जैसे कि आपने गैलरी में download करके रखा हुआ है और चाहते हो कि यहाँ पर अपलोड करने को मिल जाए, तो यहाँ पर अपलोड इमेज के ऑप्शन पर क्लिक करके उस इस पर क्लिक करोगे तुरंत से आपको रीडायरेक्ट कर देगा आपकी गैलरी में। तो यहाँ पर सेलेक्ट इमेज को ऑप्शन आ गया है, तो इस तरीके से सेलेक्ट करके आप बैकग्राउंड में चूज कर सकते हो। और यहाँ पर कस्टम कलर यानी कि ग्रीन स्क्रीन बनाना चाहते हो तो ग्रीन स्क्रीन भी बना सकते हो। वो मैं आपको दिखाता हूँ ग्रीन स्क्रीन कैसे बना, बनाना है भाई। तो इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कलर को सेलेक्ट करना है भाई। अगर आपको कलर, अ, मतलब यहाँ पर लिखा है मोर कलर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद इस तरीके से कुछ नीचे जो कलर हैं सारे आ जाएंगे। इस तरीके के कुछ कलर जो हैं आ जाएंगे बहुत सारे कलर। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, तो इस तरीके का ग्रीन स्क्रीन आपकी बन जाएगी भाई। और बहुत सारी ग्रीन स्क्रीन है यहाँ पर, जो भी आप चाहते हो वो इस तरीके से लगा लेना और आराम से आपका जो ग्रीन स्क्रीन है वो बन जाएगी। और यहाँ पर आप पीएनजी में अगर ट्रांसपेरेंट में बनाना चाहते हो, ट्रांसपेरेंट में आप क्लिक कर दीजिए तो आपकी पीएनजी में ये बन जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं ग्रीन पे क्लिक कर लेता हूँ और इस पर कट कर देता हूँ। तो और यहाँ पर भर भर के कैरेक्टर हैं जो आप चाहते हो वो ईजिली से यहाँ से ले लेना। फिर अध्ययन आपका आता है ऑप्शन साइज का। जब आप साइज के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे पूछा जाएगा आपको ब-, मतलब लॉन्ग वीडियोस बनाना है या शॉर्ट्स या यूट्यूब वीडियोस को बनाना है। तो सिंपली से इस ऑप्शन को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मुझे बनाना है यूट्यूब वीडियोस, तो मैं यूट्यूब शॉर्ट्स वाला ले लेता हूँ, नाइन इंटू सोलह रेशियो वाला। तो इस तरीके से मैंने इसको ले लिया और लेने के बाद अब आपको करना क्या है, अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको स्टोरी को बनाना है भैया। तो यहाँ पर आप कोई भी सबसे पहले स्टोरी को लेना, स्टोरी को मतलब कोई भी स्टोरी जो आप बनाना चाह रहे हो, यानी कि आपको अच्छी लग रही है कि इस तरीके की हम स्टोरी बनाते हैं तो अच्छे से मतलब परफॉर्म कर जाएगी, वो मैं आपको बताऊंगा कि आपको स्टोरी भी कहाँ से लेनी है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, इस करेक्टर को इस तरीके से रखना है और रखने के बाद आपको नीचे आना होगा। तो यहाँ पर आपको रिकॉर्ड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर जैसे ही क्लिक करोगे आप रिकॉर्ड मतलब होने लगेगा। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर रिकॉर्ड के ऑप्शन पे सेकंड चलने लगे और रिकॉर्डिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं आपको बताता हूँ रिकॉर्डिंग करके, फिर आपको बताता हूँ कि किस तरीके की मेरी वॉइस लगी आपको। मैंने अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर लिया है और वॉइस को रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पर मैंने रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। तो ये अपलोड होना स्टार्ट हो चुकी है और ये अपलोड हो जाएगी। देन इसके बाद आपको बताता हूँ कि मेरी वॉइस आपको किस तरीके की लगी। तो यहाँ पर ये अपलोड हो जाएगा। देन इसके बाद यहाँ पर ये परफॉर्म कर देगा एक्शन। तो सिंपली से सिक्सटीन परसेंट मेरी अपलोड हो गई, तिरासी परसेंट अपलोड हो गई और सौ परसेंट अपलोड हो चुकी है। और यहाँ से मैं आपको download भी करके दिखाऊंगा। तो यार वीडियोस को लास्ट तक देखना ताकि आप अच्छे से सीख जाओ स्टेप बाय स्टेप। इसीलिए मैं कोई भी पार्ट स्किप नहीं कर रहा हूँ। video चाहे कितनी लंबी बन जाए लेकिन आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए भैया। तो सिंपली से यहाँ पर अपलोडिंग होने में थोड़ा टाइम लग रहा है, देन इसके बाद ये अपलोड हो जाएगी। तो यहाँ पर वार्मिक अब लिख के आ रहा है और थोड़ी देर आपको और वेट करना पड़ेगा। मैं स्किप इसलिए नहीं कर रहा हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए, वरना मेरे को क्या स्किप कर देता हूँ और आपको डायरेक्ट वही दिखाता हूँ जो अपलोड होने के बाद होता है। तो यहाँ पर टाइम तो लगेगा भैया, आप अपलोड जब करोगे तो आपको टाइम लगेगा अपलोड करने में, यानी कि जब आप वॉइस रिकॉर्ड करोगे तो अपलोड करने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पर मेरी जो वॉइस थी वो यहाँ पर हो चुकी है। अब मैं इसको download कर लेता हूँ और डा-, पहले आपको दिखा देता हूँ चलाकर। तो इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे इस तरीके का कुछ परफॉर्म होगा। अभी अपलोडिंग मीडिया दिख रहा है तो थोड़ी देर अपलोड कर।
बेटा का करत हो तुम बेटा?
तो यहाँ पे जो है download के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ और इसको मैं download कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गो टू एक्सप्रेस लिख के आओ, download is completed. तो ये डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है, तो download हमारा हो चुका है भैया। अब मैं जो है आपको दूसरा download करके दिखाता हूँ, दूसरा करेक्टर जो कि ये चाचा था। अब एक भतीजा का करेक्टर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। तो आपको बैक के ऑप्शन पे चले जाना है और बैक के ऑप्शन पे आने के बाद दूसरे करेक्टर को मैं ले लेता हूँ और आपको समझाता हूँ भैया। तो यहाँ पे मैं थोड़ा आगे जाता हूँ और आगे जाने के बाद मैं एक करेक्टर ये वाला ले लेता हूँ। ये मान लो वो चाचा थे और ये इनके भतीजा हैं। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ और इस तरीके की इसकी थोड़ी हल्की से साइज़ को बड़ा कर लेता हूँ और यहाँ पर रख देता हूँ इस तरीके से। फिर मैं इसकी वॉइस को रिकॉर्ड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे मैं कैंसिल कर देता हूँ। मेरी जो पहली वाली थी वॉइस वही रिकॉर्ड होने लगी थी, इसीलिए मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। कैंसिल करने के बाद फिर से मैं अपनी वॉइस को दोबारा से रिकॉर्ड करता हूँ। तो यहाँ पर रिप्लेस ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और फिर से मैं रिकॉर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और रिकॉर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद मैं वॉइस को रिकॉर्ड करता हूँ और आपको सुनाता हूँ भैया। तो मैं रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ आपको भैया। मैंने फिर से अपनी वॉइस को यहाँ पर रिकॉर्ड किया और रिकॉर्ड करने के बाद दूसरा स्क्रिप्ट ये था और इस स्क्रिप्ट में मैंने अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर लिया और वॉइस को रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पर लोडिंग मेरी वॉइस हो रही है। थोड़ा टाइम लगेगा और टाइम होने के बाद इसको भी मैं download कर लेता हूँ। फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसकी एडिटिंग को कर कर देन इसके बाद आपको समझ में आएगा कि मेरा जो cartoon है किस तरीके से बन के तैयार हुआ। जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देखा सेम टू सेम ऐसा ही बन के तैयार हो जाएगा। मैं आपको बना के भी दिखाऊँगा भैया। तो यार वीडियोस को लास्ट तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और video को स्किप मत करना और भैया चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करो और वीडियोस को भी लाइक कर लिया करो। तो सिंपली से यहाँ पर मैं download के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और मेरा download हो जाएगा भाई। तो मैं download के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा और वेट करने के बाद आपका डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा और आपका download हो जाएगा। देन इसके बाद मैं आपको एडिटिंग करके सिखाता हूँ भाई कि किस तरीके से आपको एडिटिंग इसकी करनी है। सो गाइस, वीडियोस को एडिटिंग करने के लिए मैंने काइनमास्टर ऐप को ओपन किया है। आप अपनी वीडियोस को जिस भी ऐप से एडिट करते हो आप उसको मतलब ओपन कर सकते हो। तो सिंपली से मैं प्लस के आइकन पे क्लिक करता हूँ, देन नाइन इंटू सोलह रेशियो को सेलेक्ट करता हूँ क्योंकि मैं शॉर्ट्स video आपको बना के दिखाने वाला हूँ। तो अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पर सिंपली से सबसे पहले मीडिया के सेक्शन में जाना होगा। सबसे पहले आपको एक इमेज को सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं इमेज को ढूंढ लेता हूँ कि मेरी इमेज कहाँ पर रखी हुई है। तो मेरी इमेज ये वाली थी, तो मैं इस इमेज को ले लेता हूँ और इस इमेज को लेने के बाद आपको इसको अच्छे से जूम करना होगा। इसके लिए आपको प्लेन एंड जूम के ऑप्शन पे जाना है और इस तरीके से जूम करना है, इस तरीके से कुछ।
दोनों उंगलियों से इस तरीके से आपको जूम कर लेना है और जूम करने के बाद स्टार्ट पोजीशन और एंड पोजीशन को दोनों को इक्वल कर देना है और इक्वल करने के बाद आपको इसकी ड्यूरेशन को बड़ा कर देना है। जितना लंबा आप वीडियोस को बनाना चाहते हो उतना लंबा आप इसकी ड्यूरेशन को आपको भैया कर देना होगा। तो मिनिमम मैंने 20 सेकंड तक कर दिया है। उसके बाद आपको करना क्या होगा, इस पर सही पर क्लिक कर देना होगा और लेयर के सेक्शन में जाने के बाद मीडिया के सेक्शन में चले जाना होगा और उन वीडियोस को लेना होगा जो कि मैंने ग्रीन स्क्रीन को बनाया हुआ था। तो सबसे पहले मैं इस वाली ग्रीन स्क्रीन को ले लेता हूँ और इसके बाद आपको करना क्या होगा, इसकी वॉइस को पहले सुनना होगा भैया, तो मैं सुन लेता हूँ।
बेटा का करत हो तुम बेटा?
तो सिंपली से पहली स्क्रिप्ट मेरी ये वाली थी, तो मैं इसको क्या करता हूँ, सबसे पहले इसकी ग्रीन स्क्रीन को रिमूव कर देता हूँ। तो इस पर क्लिक करने के बाद मेरी ग्रीन स्क्रीन रिमूव हो गई, बट इसका कलर अभी चेंज नहीं हुआ है। तो कलर को चेंज करने के लिए आपको फिर से क्रोमा की के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर जो मतलब ग्रीन कलर का कलर देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है और सही के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिखेगा, पूरा मतलब साफ़ हो जाएगा और इसकी साइज़ को इस तरीके से आपको बड़ा कर देना है इस तरीके से कुछ, और सही के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो एक बार फिर से रिकॉर्डिंग को सुनता हूँ।
बेटा का करत हो तुम बेटा?
तो एक स्क्रिप्ट आपकी हो गई। अब यहाँ से आपको दूसरी स्क्रिप्ट को लगाना होगा। तो लेयर के सेक्शन में जाने के बाद मीडिया के सेक्शन में जाना, तो आपका मीडिया ब्राउज़र खुल जाएगा। देन दूसरी स्क्रिप्ट को लेने के लिए मैंने download किया था, तो दूसरी स्क्रिप्ट मैंने रिकॉर्ड की थी जो कि मैंने वीडियोस के स्टार्टिंग में बताया था। इसीलिए कहता हूँ कि भैया वीडियोस को स्किप मत करिए, आसानी से धीरे-धीरे देखते रहिए ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो और अच्छे से बना पाओ। तो सिंपली से फिर आपको वही सेम अप्लाई करना है। क्रोमा की के ऑप्शन पे जाने के बाद इसको इनेबल कर देना है और कलर फिल्टर के जाने के बाद इसको कलर को चेंज करना है ताकि पीछे जो बैकग्राउंड है ग्रीन आपको देखने को ना मिले। पहले इस पर टिक करता हूँ, देन इसके बाद इस पर टिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे होता क्या है, इसकी जो मतलब सही से इसको एडजस्ट कर लेना इस तरीके से कुछ यहाँ पे, और इसकी जो साइज़ है इसको आप फुल इस तरीके से कर सकते हो। देन यहाँ पर मैं आपको चला के एक बार दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आता रहे।
बेटा का करत हो तुम बेटा?
अरे चचा, नारी सम्मान सेवा पर काम कर रहा हूँ।
तो गाइज़ इतने दो मतलब मैंने स्क्रिप्ट को ले लिया। अब यहाँ पे दो स्क्रिप्ट और हैं, उनको भी मैं आपको लेकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ, देन इसके बाद लेयर के सेक्शन में जाना जाता हूँ और मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद तीसरी स्क्रिप्ट को लेता हूँ यहाँ से, और तीसरी स्क्रिप्ट को लेने के बाद इसको सही से एडजस्ट कर देता हूँ इस तरीके से कुछ। और नीचे जाने के बाद सबसे पहले क्रोमा की के ऑप्शन को इनेबल कर देता हूँ और इनेबल करने के बाद कलर की कलर के ऑप्शन पे क्लिक करके कलर को चेंज करता हूँ और सही के ऑप्शन पर टिक करने के बाद इसकी जो जूमिंग है उसको भी सही से जूम कर लेता हूँ ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। तो इस तरीके से जूमिंग करने के बाद आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ भाई।
बेटा का करत हो तुम बेटा?
अरे चचा, नारी सम्मान सेवा पर काम कर रहा हूँ।
अच्छा बेटा तो सोशल वर्कर हो तुम।
तो गाइज़ अब आपको यहाँ पर दूसरी तीसरी जो स्क्रिप्ट है उसको लगाना होगा। तो लेयर के सेक्शन में जाने के बाद मीडिया के सेक्शन में चले जाना होगा। तो मैं चौथी स्क्रिप्ट को यहाँ पे लगा लेता हूँ और सही के ऑप्शन पर टिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले क्रोमा की के ऑप्शन को इनेबल कर देता हूँ। देन यहाँ पर की कलर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कलर को अब फिल कर देता हूँ और सही के ऑप्शन पर टिक कर लेता हूँ। फिर वीडियोज़ के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और इसकी साइज़ को इस तरीके से जूम कर लेता हूँ। तो इसकी साइज़ कुछ ज़्यादा हो गई, इसीलिए मैं इसकी साइज़ को पहले कम कर देता हूँ। इस तरीके से कुछ साइज़ को कम करने के बाद इस तरीके से आपको एडजस्ट कर देना होगा और सही के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। और क्लिक करने के बाद आपकी जो वीडियोस थी कुछ बन के तैयार हुई है। मैं आपको पूरी वीडियोस करके दिखाता हूँ, फिर आपको बताना है कि किस तरीके की आपको video लगी।
बेटा का करत हो तुम बेटा?
अरे चचा, नारी सम्मान सेवा पर काम कर रहा हूँ।
अच्छा बेटा तो सोशल वर्कर हो तुम।
अरे नहीं चाचा, फेसबुक पर लौंडियों की फोटो को लाइक करता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पर आपकी वीडियोस जो है बन के तैयार हो चुकी है। बस आपको टूनिंग download कर लेनी है। आपको मतलब कहीं से भी copyright फ्री टूनिंग को download कर लेना है, देन यहाँ पर लगा देना है। आपका जो स्टोरी थी वो बन के तैयार हो चुकी। तो यार कैसी लगी स्टोरी comment में ज़रूर बताया करो, और comment में इसलिए बताया करो ताकि मुझको भी लगे कि आपको सही लग रही है, नहीं, नहीं लग रही है। जो भी कुछ गलती हो आप ज़रूर comment में बता दिया करिए, ताकि आगे मैं आपको मतलब सुधार सकूँ उस गलती को। तो यार comment ज़रूर कर दिया कीजिए, और अगर video पसंद आ रही है तो वीडियोस को भी लाइक कर लिया करो भाई, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करो। तो मैं अब।